टोटल 97 केसे हुए हैं, इन 97 केसे में 5 ठीक होके घर चले गए, दो लोगों की डेथ हो गई थी, इन में से एक वेक्ती बीच में ही सिंगापूर चले गए थे, 89 केसे बचे हुए हैं, इन 89 केसे में एक पेशेंट वेंटी लेटर पे हैं, तो हम सोच सकते हैं कि वही थोड़े से सीरियस हैं, भगवान करें वो भी ठीक हो जाएं, दो लोग ऑक्सीजन पे हैं, बाकी 86 सभी स्टेबल हैं, और हमें उमीद है कि ये 86 भी और ये लोग जल्दी ठीक हो जाएंगे, मैं तो उनके लिए भी दुआ कर मांग रहा हूँ, जो कि वेंटी लेटर पे हैं, उमीद करता हूँ कि वो भी ठीक हो जाएं, इन 97 केसिज की हमने एनलेसिस की, ये समझने के लिए कि, जब केसिज थोड़े से पिछले दो-तिन दिन में तेजी से बढ़ने लगे दिल्ली में, तो हम ये समझने की कोशिश कर रहे थे कि कहीं दिल्ली में तेजी से कोरोना फैल तो नहीं रहा, इन 97 केसिज में से 24 केस मर्कज के हैं, मर्कज की पूरे घटना करम पे मैं भी बात करूँगा, 41 केसिज फॉरिन ट्रैवल वाले हैं, जो विदेशों में हमारे भारत के नागरिक रह रहे थे, और पिछले महीने-दो महीने में उनको भारत लाया गया, वो केसिज हैं, 41 वो केसिज हैं, 22 केस ऐसे हैं, जो उनके सीधे परिवार वालों के हैं, जो फॉरिन से आए थे लोग हमारे, उनके परिवार के लोगों को कोरोना हुआ, 22 केस ऐसे हैं, और 10 केसिज की अभी हम जाच कर रहे हैं कि वो किस नेचर के हैं, तो फिल्हाल मैं ये नहीं कहूंगा कि दिल्ली के अंदर कॉरोना लोकल ट्रांसमेशन भी अभी फिल्हाल कंट्रोल में है कम्यूनिटी ट्रांसमेशन अभी नहीं हुई है केसिस बढ़े हैं और मरकज का जो पूरा सिलसला हुआ अभी उसकी वज़े से मर्कज से जिन लोगों को निकाला गया है हो सकता है उसमें बहुत सारे केसे पॉजिटिव अगले दो-तिन दिन में आएं मर्कज में बताया जाता है कि 12-13 मार्च के आसपास देश-विदेश से बहुत सारे लोग इकठे हुए किसी धार्मिक फंक्शन के लिए उस धार्मिक फंक्शन के बाद कई लोग चले गए और काफी लोग रुक गए अब जब पता चला तो उनमें से उनको पिछले कल से परसों से वहाँ से निकाला जा रहा है वहाँ पे जितने भी लोग निकाले गए हैं उसमें जैसा मैंने बताया अभी जो टेस्ट के कुछ रिजल्ट्स आएं काफी रिजल्ट्स आने बाकी हैं चौबिस लोग पॉजिटिव केसे मिले हैं उनमें 441 लोग ऐसे हैं अभी तक 1548 लोगों को मरकज से निकाला जा चुका है उन 1548 में से 441 सिम्टोमेटिक थे मतलब उनमें सिम्टम्स थे किसे को खांसी थे किसे को बुखार था इस तरह की सिम्टम्स थे कोरुना के सिम्टम्स थे उन 441 को हस्पतालों में पहुँचा दिया गया है उनके सब के टेस्ट हो रहे हैं इसके अलावा 1107 केसिस उनको कॉरिंटाइन के लिए भेज दिया गया इनमें सिम्टम्स नहीं थे इनको कॉरिंटाइन के लिए भेज दिया गया एक चीज़ मैं कहना चाहता हूं कि ये ऐसी बिमारी है जिसने पूरे विश्व को अपनी चपेट में ले लिया है बड़े बड़े विकसित देश नहीं बचे अमरीका में हजारों लोगों की मौत हो रही है स्पेन में हजारों लोगों की मौत हो रही है इकली में हजारों लोगों की मौत हो रही है चाइना में हजारों लोगों की मौत हुई है कितने देशों के अंदर लोग मर रहे हैं ऐसी स्थिती में भी अगर हम इस तरह की गैर जिम्मेदाराना हरकत करेंगे कि इतने लोगों को हमने एक जिगे एकठा किया इस वक्त नवरात्रे के टाइम चल रहा है लेकिन कहीं हम नहीं देखते कि लोग इकठे हो रहे हैं तो इस टाइम में मंदिरों में कितने लोग इकठे हुआ करते थे गुर्दवारे सारे बंद कर दिये गए हैं मस्जिदों के अंदर लोग इकठे नहीं हो रहे हैं मस्जिदों अपने घर के अंदर नमाज पढ़ रहे हैं मस्जिदों में लोग इकटे नहीं हुए मक्का खाली हो गया वैटिकन सिटी खाली हो गया ऐसे में इस तरह की इतनी बड़ी गैदरिंग करना बिल्कुल गलत था आप सोच सकते हैं कि इससे कितने यहां से बताया जा रहा है कि कई सारे लोग निकल के देश के अलग-अलग हिस्सों में चले गए कितने लोगों को इससे नुकसान हो चुका होगा यह सोच के भी डर लग रहा है भगवान ना करे ऐसा हुआ हो तो मैं सभी रिलिजियस लीडर्स से सभी लोगों से अपील करना चाहता हूँ हाद जोड़ के ऐसी हरकत मत कीजिए चाहिब किसी की धरम के हो सभी इनसान है और हर इनसान की जिन्दगी प्यारी है तो इस मामले में कल शाम कोई दिल्ली सरकार ने जी साब को लिखा था कि इस मामले में एफायर दर्ज की जाए मुझे पूरी उमीद है कि लजी साब तुरंट जल्द इस पर आदेश दे देंगे और मैं सुन रहा था कि कई लोग कह रहे हैं कि इतनी तारिक को इस अफसर को चिठ्थी लिखी गई थी उसने अक्शन लिलिया इतनी तारिक को इस अफसर को चिठ्थी लिखी गई थी अगर किसी भी आफिसर की कोताही मिलती है उसको भी नहीं बक्षा जाएगा क्योंकि यह जो पूरा का पूरा सिलसला हुआ है यह बहुत ही गलत है बहुत गलत है कितने लोग जो अंदर मौजूद थे उनकी जिंदिकी के साथ खिलवाड हुआ है वहां से निकल के कितने लोग देश भर में गए कल मैंने सुना तेलंगाना में जो लोग यहां से निकले थे तेलंगाना पहुंचने के उद the कितने जो जिन्होंने डिरेक्ट पार्टिसिपिट किया था उनकी जिंदगी खत्रे में और कितने लोग जो बाद में उनके संपर्क में आये उनकी जिंदगी खत्रे में हो सकती है। ऐसी हरकत हमें बिलकुल ने करनी ऐसे में सरकार को सक्त कारवाई करनी पड़ेगी और सरकार उसमें हिचकिचाएगी ने कुछ दुकानों में जो राशन बट रहा है बहुत भारी संख्या में लोग आके राशन ले रहे हैं कुछ दुकानों में राशन खतम हो गया है वहाँ प बटवा रहे हैं तो आपका राशन आएगा हर व्यक्ति को राशन मिलेगा जिस जिस के पास राशन कार्ड है राशन के दुकान से उसको हर एक व्यक्ति को राशन मिलेगा मैं जिम्मेदारी ले रहा हूं तो आप वहाँ पे अगर आज मान लीजे राशन बंद हो गया खतम हो तो चिंता मत करना, कल आ जाएगा, परसो आ जाएगा, अगले तीन चा दिन में सब को राशन दिल्वाने की कोशिश कर रहे हैं, इसके लावा कल मैं ने बताया था कि जिन लोगों के पास राशन कार्ड नहीं है, जो लोग गरीब हैं, उनको भी राशन का इंतिजाम कर रहे है वो भी सारी कारवाई, रोज मैं मीटिंग ले रहा हूँ. थोड़ा समय लग रहा है, कहां से राशन उठाएंगे, कैसे करेंगे, वो सारा हम कर रहे हैं, उनको भी राशन देंगे. तब तक आप सब लोग जिनके घर में राशन नहीं हैं आप सब लोग जो जो गरीब हैं और खाने को नहीं हैं आपके लिए हमने जगे-जगे किचन लगाई है खाने का इंतजाम किया है अभी लगबग आठ सो जगहों के उपर दिल्ली सरकार खाना खिला रही है कल से धाई हजार स्कूलों में और लगबग धाई सो नाइट शेल्टर्स में पौने तीन हजार सेंटर्स के उपर खाना बटना चालू होगा और एक-एक सेंटर्स में लगबग पानसो पानसो लोगों के खाने का इंतजाम होगा तो आज तक हम लोग साड़े तीन से चार लाख लोगों को खाना खिला रहे थे डेली कल से हमारे पास दस से बारा लाख लोगों को हम खाना खिला पाएंगे मुझे लगता नहीं इतने लोग खाना खाने के लिए आएंगे लेकिन इस पर हमने काफी सोच विचार किया अभी जहां हम खाना खिला रहे थे वहां खाना खाने वालों की भीड उमड रही थी सोशल डिस्टेंसिंग नहीं हो पा रही थी तो हमने सोचा इसको बहुत जादा सेंटर बना देते हैं तो लगबग पॉने तीन हजार सेंटर में कल से खाना मिलेगा मैं उमीद करता हूँ कि अब वहां पे सेंटर के उपर लोगों की भीड नहीं होगी हम दस से बारा लाख लोगों को खाना खिला पाएंगे लेकिन शायद इतने लोग खाना खाने के लिए ना आएं पिछले कुछ दिनों में कई सारे द्योग पतियों के बड़े बड़े लोगों के फोन आए उन्होंने इस पूरी मुहिम के लिए अपना योगदान देने की इच्छा जाहिर की जो जो लोग डोनेशन देना चाहते हैं वो CM Relief Fund में डोनेशन दे सकते हैं लेकिन मेरी आप लोगों से गुजारिश है अगर आप सीधे हमें PPE बहुत सक्स जरूरत है मुझे अपने डॉक्टर्स की सेहत की चिंता है हम कोशिश कर रहे हैं ज्यादा से ज्यादा PPE सरकार भी खरीद रही है लेकिन अगर आप भी कहीं से खरीद के सीधे PPE दे सकते हैं या वेंटिलेटर दे सकते हैं या टेस्टिंग किट्स दे सकते हैं इन तीन से चीज़ों की इस वक्सक्स जरूरत हैं हम भी कोशिश कर रहे हैं इदर दर से लेने की ला रहे हैं लेकिन अगर आप भी खरीद के दे सकते हैं तो आप हमें जरूर सीधे खरीद के दे सकते हैं हम भी कोशिश कर रहे हैं इदर दर से लेने की ला रहे हैं लेकिन अगर आप भी खरीद के दे सकते हैं तो आप हमें जरूर सीधे खरीद के दे सकते हैं आप सुखी रहें, आप स्वस्त रहें